पूज्य नानी जी, सादर प्रणाम। नानी, आप कैसी हैं? आपकी बहुत याद आती है। आपको पता है कि मैंने एक बहुत मज़ेदार कविता पढ़ी। उसका नाम है अगर पेड़ भी चलते होते। उसमें पेड़ों की चलने की कल्पना की गई है। अगर पेड़ चलते होते तो मैं उसके तने में रस्सी बांधकर उसे कहीं भी ले जाती। ज़्यादा धूप होने पर उसकी छाया में आराम करती। वर्षा होने पर उसके नीचे छिप जाती। जब कभी भी भूख लगती तो उसके मीठे फल तोड़कर खाती। यदि बाढ़ आ जाती तो उसके ऊपर चढ़कर अपने आप को बचा लेती। पेड़ हमारे सबसे अच्छे मित्र हैं। मैं आशा करती हूँ कि आपका, आपको भी पेड़ों की ऐसी कल्पना के बारे में पढ़ना रोचक लगा होगा। नाना जी, मामा जी, मामी वो मामी जी को मेरी नमस्ते कहना। आयु, आरुष, एडी, आयुष को प्यार देना। नानी, आप मुझसे मिलने जल्दी आना। आपकी अमूल्या।